हेलो जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का सत्या एक्सीलेंट यूट्यूब चैनल में। दोस्तों यहाँ पर आपके लिए लेके आ रहा हूँ डेली फिटर की क्लास और इलेक्ट्रीशियन की क्लास। यदि आप इलेक्ट्रीशियन से है तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप इलेक्ट्रीशियन के भी क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। और यहाँ पर आपके लिए फिटर के लेके आ रहे हैं, दोबारा क्लास आपके लेकर आ रहे हैं। ये आपका part 2 है, अर्थात Part 1 आपका पहले ही प्रोवाइड कर चुका हूँ। यहाँ पर दोस्तों आपको एमसीक्यू ऑनलाइन टेस्ट देना पड़ेगा, जो आपके लिए 25 क्वेश्चन मैं डेली प्रोवाइड करता हूं। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिएगा और यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। और दोस्तों यदि आप जो 2018 में डीएमआरसी की परीक्षा हुई थी उसका यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं, यदि Pdf भी प्राप्त करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर आपको Pdf लिंक दिया गया है, वहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इस वीडियो पर एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही साथ घंटी वाली आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 26 से, क्योंकि दोस्तों मैंने ऑलरेडी ही इसका पहला वीडियो बना चुका हूँ, बहुत लोगों ने देखा होगा, कुछ लोगों ने नहीं देखा होगा, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 है, डॉट पंच का पॉइंट कोण होता है, कितने अंश का होता है डॉट पंच का पॉइंट कोण? फटाफट आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स में। 90 अंश, 0 अंश, 30 अंश या 60 अंश, कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा? तो दोस्तों डॉट पंच का जो पॉइंट कोण होता है वो आपका होता है कितना अंश का? 60 अंश का। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 27 पे दिया गया है क्वेश्चन, वर्नियर कैपिलर किस धातु का बना होता है? जो आपका वर्नियर कैपिलर होता है वो किस धातु का बना होता है? ऑप्शन दिया गया है निकिल, क्रोमियम, स्टील या बी स्टील या ए व बी दोनों या माइल्ड स्टील। तो किसका बना होता है ये? आंसर देते चलिए कमेंट बॉक्स में। तो दोस्तों यहाँ पर आपका सही हो जाता है निकिल, क्रोमियम और भी स्टील। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा, अर्थात ए व बी दोनों। ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 28 पे दिया गया क्वेश्चन, ब्रिटिश प्रणाली में वर्नियर हाइट गेज का अल्पतमांक होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन आपके सामने है, देख सकते हैं। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा, फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर बताते चलिए।
तो दोस्तों इसका जो मान होता है अल्पतमांक गेज का वो आपका होता है जीरो दशमलव जीरो जीरो वन। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन करेक्ट मिलता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस पे। दिया गया है क्वेश्चन, माइक्रोमीटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो जो आपका माइक्रोमीटर होता है वो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ऑप्शन देख लीजिए, रिचेट सिद्धांत या स्क्रू सिद्धांत या लीवर सिद्धांत या इनमें से कोई नहीं। ए बी सी डी चार ऑप्शन आपके सामने है, फटाफट आंसर देते चलिए कमेंट बॉक्स में। जी हाँ दोस्तों, तो इसका आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, अर्थात स्क्रू सिद्धांत पर आपका जो काम करता है माइक्रोमीटर काम करता है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीस पे। दिया गया क्वेश्चन, सरफेस प्लेट किस धातु की नहीं बनाते हैं? नहीं बनाते हैं की बात कर रहा है, तो सरफेस प्लेट आपकी किस धातु का नहीं बनता है? कास्ट आयरन या कांच या पीतल या ग्रेनाइट। बहुत ही सिंपल जवाब है, दीजिए आंसर इसका। तो सरफेस प्लेट हम पीतल के नहीं बनाते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आप सी आपका करेक्ट हो जाएगा, सॉरी सी ऑप्शन आपका राइट आंसर आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस पे। नीचे देख सकते हैं दिया गया है डिवाइडर की साइड को नुकीला किससे बनाते हैं? जो डिवाइडर होता है, ठीक है, इंगित करने का, वो उसको साइड को नुकीला किससे बनाते हैं, किस चीज़ से बनाते हैं? ऑप्शन है ग्राइंडर से या आयरन स्टोन से या फाइल से या गेज से, किसके द्वारा बनता है? तो दोस्तों ये बनता है आपका आयरन स्टोन से। किसका बनता है? आयरन स्टोन से बनता है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर करेक्ट मिलता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस पे। दिया गया है क्वेश्चन, यूनिवर्सल चिन्ह ब्लॉक में लगी पिनों को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? गाइड पिन या फाइन पिन या एडजस्टिंग पिन या स्नग पिन, कौन सा पिन कहा जाता है इसको? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो यहाँ पर आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए अर्थात गाइड पिन। तो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस पे। दिए गए क्वेश्चन, स्पैनर किस स्टील के बनाए जाते हैं? जो आपका स्पैनर होता है वो किस स्टील के बनाए जाते हैं? जैसे स्टील का नाम यहाँ पर दिया गया है, हाई कार्बन स्टील या वेलेडियम स्टील या माइल्ड स्टील या निम्न कार्बन स्टील। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट दिया गया है? फटाफट आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स में, आपके लिए है दस सेकेंड का मौका।
तो दोस्तों यहाँ पर आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, अर्थात विलिडियम स्टील का बना होता है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट होता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस पे। दिया गया है क्वेश्चन, विद्युत कार्यों के लिए कौन सा प्लायर प्रयोग होता है? विद्युत कार्यों के लिए, ठीक है। ऑप्शन दिया गया साइड कटिंग, नोज कटिंग या मल्टी ग्रिप या डायगोनल। कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो विद्युत कार्यों के लिए हम कौन सा प्लायर का प्रयोग करते हैं? तो विद्युत कार्यों के लिए हम डायगोनल का प्रयोग करते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 35 पे। दिया गया क्वेश्चन कि जब स्क्रू ड्राइवर को घुमाना कठिन हो तो कौन सा ड्राइवर उपयोग करेंगे? ऑप्शन दिया गया है ऑफसेट, रैचेट, मैग्नी, मैगजीन। डी ऑप्शन दिया गया फिलिप्स। कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर आपका डी करेक्ट हो जाएगा। किसका प्रयोग करते हैं? फिलिप्स का। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 36 पे। दिया गया क्वेश्चन, हैमर के फेस व पिन के बीच का भाग कहलाता है। क्या कहलाता है? बॉडी, पोस्ट, आंख या कोई नहीं। कौन सा ऑप्शन सही होगा दोस्तों? फटाफट आंसर दीजिए। और दोस्तों डेली आपका टेस्ट लिया जा रहा है फीटर का, आप तैयार रहिए कीजिए। आपको रात साढ़े आठ बजे करीब या नौ बजे के करीब आपका टेस्ट स्टार्ट हो स्टार्ट हो जा रहा है। ठीक है, पहला टेस्ट जो चल रहा है फीटर का वो आपको साढ़े सात बजे से आपका चलता है आठ बजे, उसके बाद इलेक्ट्रीशियन का चलता है, उसके बाद फीटर का। ठीक है, तो आप तैयार रहा कीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर, यहाँ पर आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अर्थात पोस्ट। हैमर के केस व पिन के बीच का भाग कौन सा कहलाता है? पोस्ट कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस पे। दिया गया ड्रॉ फाइलिंग में किस प्रकार की फाइल प्रयोग होती है? पिलर, मील या वाइंडिंग या हैंड। कौन सी फाइल प्रयोग होता है? तो दोस्तों इसमें मील फाइल का प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस पे। दिया गया टैंपिंग में टेप के होल को टूटने पर उसे निकालते हैं नॉज प्लायर से या पेचकस से या नाइट्रिक अम्ल के द्वारा या इनमें से कोई नहीं। पेचकस से दोस्तों हम कभी नहीं निकालेंगे। ठीक है, ये आपका क्लियर हो गया। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन तीन दिया गया है, कौन सा ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा?
ध्यान दीजिएगा, टैपिंग में टेप के होल में टूटने पर उसे निकालते हैं। देखिए यहाँ पर आपका बी ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, अर्थात पेचकस से जो आपका होल दिया जाता है तो वहाँ पर आपका नोज प्लायर नहीं जाएगा या ना नाइट्रिक अम्ल के द्वारा जाएगा, ठीक है, और ना ही आपका नोज प्लायर जाएगा। तो इसलिए यहाँ पर हम पेचकस के द्वारा ही निकालते हैं, ठीक है। थोड़ा सा आपको भ्रमित करने के लिए मैंने ये कहा कि आपका पेचकस यहाँ पर नहीं होगा, ठीक है, लेकिन आपको यहाँ पर कंफ्यूजन होने की कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर बी ही ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उनतालीस पे। दिया गया है क्वेश्चन, कार्यखंड को अंतिम आकार व माप किस फाइल से देते हैं? Worsted file, double cut file, dead smooth file या इनमें से कोई नहीं। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पर? ऑप्शन आपके सामने है। तो दोस्तों यहाँ पर आपका आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अर्थात dead smooth file. Option number C आपका क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस पे। दिया गया क्वेश्चन, कौन सा गेज मशीनिंग के समय जॉब का माप लेने में प्रयुक्त होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन सा गेज मशीनिंग के समय जॉब का माप लेने के लिए गेज, गैप गेज या सॉरी गैप गेज या फिलर गेज या स्मॉल होल गेज या सभी? कौन सा ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आप यदि प्रैक्टिकल किए होंगे तो आप इसका आंसर बता सकते हैं, बहुत ही सिंपल है। तो दोस्तों हम किसी भी चीज़ को नापने के लिए गेज का ही प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा गैप गेज या फिलर गेज, फिलर गेज या स्मॉल गेज, ठीक है, यहाँ पर हम तीनों का प्रयोग करते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इकतालीस पे। दिया गया है कि दो फिटिंग मशीनों के भागों के बीच रिक्त स्थान को मापते हैं, किसके द्वारा मापा जाता है? रेडियस गेज या फिलर गेज या गैप गेज या सभी, किसके द्वारा मापा जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन सा ऑप्शन सही होगा दोस्तों, फटाफट आंसर दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, अर्थात फिलर गेज। बी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तिरालीस पे। दिया गया क्वेश्चन, टेम्पलेट क्या होता है? जो आपका टेम्पलेट है पूछ रहा है कि वो क्या होता है, मार्किंग टूल या जॉब की प्रतिकृति या जॉब का छोटा आकार या इनमें से कोई नहीं। कौन सा ऑप्शन सही होगा?
तो दोस्तों यहाँ पर आपका सही हो जाता है जॉब की प्रकृति, अर्थात टेम्पलेट क्या होता है, ये जॉब की प्रकृति होती है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 44 पे दिया गया है, मीटोलॉजी लैब में गेजों को किस ताप पर रखते हैं? ताप पर पूछ रहा है, 25 दिया गया है, 20 दिया गया है, 15 दिया गया है और इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाता है? आंसर दीजिएगा फटाफट कमेंट बॉक्स में, देते चलिए आंसर। और दोस्तों वीडियो पर एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो यहाँ पर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी अर्थात 20 अंश सेल्सियस। तो बी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, क्लियर हो गया। क्वेश्चन नंबर 45 पे दिया गया है क्वेश्चन, टेम्पलेट जिंक सामान्यतः किस धातु के बने होते हैं? किस धातु के बने होते हैं, ध्यान दीजिएगा, किस धातु के। ऑप्शन आपके सामने है, mild steel, wrought iron, cast iron या सभी। किसके बने होते हैं? तो दोस्तों ये आपका पूछ रहा है टेम्पलेट जिंक सामान्यतः किस धातु के बने होते हैं, तो रॉड आयरन के बने होते हैं। किसके बने होते हैं? रॉड आयरन। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपको करेक्ट मिलता है। आगे बढ़ते हैं, क्लियर हो गया। क्वेश्चन नंबर 46, लेपिंग में अपकर्षक कणों की सतह में धसाया जाता है, क्रिया को कहते हैं। इस क्रिया को हम क्या कहते हैं? रबिंग या फिक्सिंग या माउंटिंग या चार्जिंग। यहाँ पर आपका ऑप्शन 4 दिया गया है और इन ऑप्शनों में आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा, फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर देते चलिए। तो यहाँ पर दोस्तों आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी अर्थात चार्जिंग। तो लेपिंग में अपकर्षक कणों की सतहों को धसाया जाता है क्रिया करके, चार्जिंग करके। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 47 पे दिया गया है कि अलौह धातु की हॉर्निंग में कौन सा अपकर्षक प्रयोग करते हैं? सीबीएन या डायमंड या एसआईसी या A L two O thrice. कौन सा ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा? A L O A L two O three. कौन सा ऑप्शन सही होगा यहाँ पर, फटाफट आंसर दीजिए। तो दोस्तों मैं ऑलरेडी यहाँ पर चिन्ह आपको लगा चुका हूँ, यहाँ पर कोई भी कंफ्यूजन वाली बात नहीं है, ये आपका डी ऑप्शन ही सही हो जाएगा, ए एल टू ओ थ्री। आगे बढ़ते हैं, क्लियर हो गया। क्वेश्चन नंबर 48 पे, किस धातु की जंगरोधी क्षमता सबसे अधिक होती है? एम एस अर्थात माइल्ड स्टील या एल्युमिनियम या कॉपर या लेड अर्थात पीबी। कौन सा यहाँ पर आपका सही हो जाएगा?
तो किस धातु की जंगरोधी क्षमता सबसे अधिक होती है? कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। तो सबसे ज़्यादा जो होती है क्षमता वो आपकी होती है पीबी अर्थात लेड की। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर उनचास पे दिया गया क्वेश्चन, लोहकारी में हाई कार्बन स्टील की लोहकारी के दौरान कौन सा कलर आता है? चेरी लाल, पीला, हल्का पीला या सफ़ेद? कौन सा ऑप्शन सही होगा? जी हाँ दोस्तों, फटाफट दीजिए आंसर। जी हाँ, कुछ लोग सही आंसर दे रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर आपका हल्का पीला होगा, तो यहाँ पर आपका option number C correct answer हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 50 पे, और इस वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों। अगले वीडियो में और भी आपको क्वेश्चन प्रोवाइड किए जाएंगे। दिया गया क्वेश्चन कि गर्म व ठंडी छेनी में कटिंग किनारे का कोण होता है। गर्म व ठंडी छेनी में जो कटिंग किनारे का जो कोण होता है वो कितने अंश का होता है? तीस, तीस प्लस साठ या तीस माइनस अस्सी, सॉरी तीस प्लस साठ या तीस माइनस अस्सी या आपका दिया गया साठ। कौन सा ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा आपका? तो यहाँ पर दोस्तों आपका सही होता है ऑप्शन नंबर बी अर्थात दोनों, तीस प्लस अस्सी, तो ये आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको 25 क्वेश्चन बताया, मैंने पहले वीडियो में भी 25 क्वेश्चन बताया था, अर्थात दो वीडियो मैंने प्रोवाइड कर दिए और यहाँ पर फिटर से संबंधित मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए, तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। और यदि आप फिटर से संबंधित आप कोई भी और भी क्वेश्चन पाना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो समाप्त होता है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।